प्यारे बच्चों, गुड मॉर्निंग। मैं राजेश कुमार राय, आपका टीचर। आज हम पढ़ेंगे पाठ चार, Nanha fankaar। नन्हा अर्थात छोटा, फनकार अर्थात ऐसा व्यक्ति जो किसी खास काम में माहिर हो। ये पूरी कहानी एक दस साल के केशव की है, जो अपने पिताजी के साथ आगरे से फतेहपुर सीकरी आ जाता है और वहाँ आकर के दोनों नक्काशी का काम पत्थरों पे करते हैं। उसी दौरान उनकी मुलाकात सम्राट अकबर से होती है। तो उन दोनों के बीच में क्या-क्या वार्तालाप होती है, उसी पर यह पूरी कहानी आधारित है। तो आइए शुरू करते हैं। वह लड़का एक चौकोर लाल पत्थर के पास बैठ गया। चौकोर यानी कि जिसका चार कोना हो। उसने जल्दी जल्दी कोई प्रार्थना बुदबुदाई और छेनी हथौड़ा उठाकर अपने काम में जुट गया। कुछ दिन पहले ही उसने इस पत्थर पर घंटियों की कतारें और कड़ियाँ उकेरना शुरू किया था। लड़के ने एक अधबनी अधूरी घंटी पर छेनी की नोक टिकाई और सावधानी पूर्वक हथौड़े से घंटी पर नक्काशी करने में जुट गया। यहाँ क्या कहने की कोशिश हो रही है? यहाँ ये अर्थ है कि एक लड़का है जो कि चौकोर यानी कि चार कोने वाले लाल पत्थर पर बैठ गया और छेनी हथौड़ा लेकर अपना काम करने लगा, यानी कि पत्थरों पे डिजाइन बनाने लगा। और करने से पहले उसने प्रार्थना भी बुदबुदाई, यानी कि कुछ उसने भगवान से, प्रभु से उसने कुछ प्रार्थना की। इसके बाद ये कहा जा रहा है कि वो एक पत्थर पे घंटी, घंटी जिसे अंग्रेजी भाषा में बेल कहते हैं, तो घंटी की कतारें बना रहा था, उसे उकेरने की कोशिश कर रहा था। उकेरना का मतलब है जैसे पत्थर पे यदि हमें कोई डिज़ाइन बनाना है और उसको हम धीरे-धीरे काटेंगे तो काटने के बाद जो उभर के सामने आता है उसे कहेंगे हम उकेरना। तो लड़का जो है सावधानी से हथौड़े से घंटी पर नक्काशी करने में जुट गया। इसके बाद आगे देखते हैं। हथौड़े के वार से पत्थर पर जो कटाव उभरता उससे पत्थर की किरचें छितरा जाती और वो आँखें सिकोड़ लेता। जितने भी पत्थर आते हैं उसकी कई परतें होती है, तो जब हम तोड़ते हैं उसको, किसी भी चीज़ के प्रहार से जब तोड़ा जाता है तो तोड़ते वक्त उसके जो लेयर्स होते हैं वो थोड़ा अलग-अलग होते हैं और अलग-अलग हो जाते हैं, और उसके बाद वो फैल जाता है और फैलने के बाद उसमें से छोटे-छोटे कण निकल जाते हैं और निकल के यहाँ वहाँ फैल जाते हैं। तो इसीलिए वो लड़का अपनी आँखें सिकोड़ लेता था ताकि आँखों में न चला जाए वो कण। साथ-साथ धीमी आवाज़ में वह कुछ गुनगुनाने भी लगता। उसके चारों ओर दूसरे संगतराश, संगतराश का मतलब ऐसा व्यक्ति जो पत्थरों पर नक्काशी करता है उसे संगतराश कहते हैं। उसके चारों ओर दूसरे संगतराश भी अपने-अपने काम में डूबे हुए थे।
केशव दस साल का था और अभी अपना काम सीख ही रहा था। पिता के एक बार करके दिखा देने पर वह सीधी लकीरों वाले और घुमावदार डिज़ाइन उकेर सकता था। मतलब वो भले ही दस साल का था, लेकिन पिताजी उसको यदि एक बार बता देते तो वो उस काम को करके दिखा देता, उस तरह के डिज़ाइन बना के दिखा देता था। अब तक उसने नक्काशी का जो भी काम किया था, उनमें से इन घंटियों को बनाना ही सबसे ज़्यादा मुश्किल था जो उसने किया था। केशव जानता था कि एक दिन तो ऐसा ज़रूर आएगा जब वह बहुत बारीक जालियाँ, बारीक का मतलब होता है एकदम छोटा महीन जालियाँ, महीन नफीस, बेल बूटे, कमल के फूल, लहराते हुए सांप और इठलाकर चलते हुए घोड़े, ये सब पत्थर पर उकेर पाएगा, ठीक उसी तरह जैसे उसके पिता बनाते हैं। तो बच्चा इतना माहिर था, केशव इतना माहिर था कि उसे यकीन था कि आने वाले समय में एक दिन वो और बेहतर काम करके दिखाएगा और बहुत महीन, बहुत बारीक काम करके दिखाएगा। बारीक महीन मतलब होता है कि जिसमें बहुत सारा डिटेल्स हो। अब आइए आगे। <clears throat> कई साल पहले जब वह पैदा भी नहीं हुआ था, उसके माता-पिता गुजरात से आगरा आकर बस गए थे। बादशाह अकबर उस वक्त आगरे का किला बनवा रहे थे और केशव के पिता को यही काम मिल गया। ठीक है, यानी कि उसके माता-पिता गुजरात से आगरा आकर के बस गए थे और बादशाह अकबर अपने लिए किला बनवा रहे थे, तो वहीं उनको काम मिल गया। केशव का जन्म भी आगरे में ही हुआ था। उसे गुजरात के पुश्तैनी गाँव जाने का तो कभी मौका ही नहीं मिला। आगरे की गलियाँ और अब सिकरी, सिकरी यानी कि फतेहपुर सिकरी एक स्थान है, वहाँ की बात हो रही है। बस यही उसका घर थी। यानी कि गुजरात से जब वो बालक केशव यहाँ पे आया, उसके बाद उसे पुश्तैनी, पुश्तैनी के मतलब जहाँ बाप दादा का गाँव, यानी कि वो गाँव जहाँ पे उसके पुरखे रहते हैं, उसके पिताजी, उसके दादाजी, उसके परदादाजी रहते हैं, उसे पुश्तैनी कहा जाता है। तो वहाँ जाने का उसे कभी मौका ही ना मिला। चारों ओर हो रही छेनी हथौड़ों की ठक ठक खड़खड़ के बीच केशव को किसी के कदमों की आहट भी न सुनाई पड़ी। इसलिए अचानक कानों में एक आवाज पड़ने पर वह चौंक गया। माशाअल्लाह, ये घंटियाँ कितनी सुंदर है, तुमने खुद बनाई है? तो यहाँ तक ये कहा जा रहा है कि केशव जो था वो इतना व्यस्त था काम करने में कि उसे ये एहसास नहीं हुआ, ये आवाज़ नहीं सुनाई दी कि कोई उसके सामने आगे आके खड़ा हो गया है और वो आदमी उसे कह रहा है कि माशाअल्लाह, ये घंटियाँ कितनी सुंदर है, क्या तुमने बनाई है? वो आदमी पूछ रहा है उससे।
पीछे मुड़कर केशव ने आँखें उठाई तो उसे एक आदमी दिखा। बेशक मैंने ही ये घंटियाँ बनाई है। क्या मैं आपको पत्थरों पर नक्काशी करता नज़र नहीं आ रहा? देखते नहीं मैं ही पत्थर को तराश रहा हूँ? केशव ने बड़ी तलखी से जवाब दिया। जब उस व्यक्ति ने केशव से पूछा तो केशव ने कहा कि भाई आपको दिखाई नहीं दे रहा है, मैं जब काम कर रहा हूँ इसका मतलब मैंने ही बनाई होगी। दिखता तो है, उस व्यक्ति ने फिर क्या कहा? दिखता तो है, पर तुम इतने छोटे लगते हो ना, वो आदमी हँसते हुए बोला। तो केशव क्या कहता है? मैं दस साल का हूँ। दस? अच्छा। वह आदमी पास पड़े पत्थर पर बैठते हुए बोला, तब तो काफ़ी बड़े हो। मैंने भी तेरह साल की उम्र में एक लड़ाई में हिस्सा लिया था। अब केशव उस आदमी को अच्छी तरह देख रहा था, देख पा रहा था। उसकी उम्र रही होगी तीस से ऊपर। कद मंझोला था, यानी कि केशव जो था उस व्यक्ति को ध्यान से देख रहा था। उस व्यक्ति की उम्र तीस से थोड़ी सी ऊपर थी और कद मंझोला था, मतलब कद ज़्यादा ऊँचा नहीं था। वह सफ़ेद अंगरखा और पाजामा पहने हुए था। उसके लंबे बाल गहरे लाल रंग की पगड़ी में अच्छी तरह से ढके हुए थे। लगता है कोई बहुत बड़ा आदमी है। केशव ने उस आदमी के गले में पड़ी बड़े बड़े मोतियों की माला और उंगलियों की अंगूठियों को देखते हुए सोचा, तीखी नाक बड़ी बड़ी आँखें, होठों को ढकते हुए नीचे की तरफ़ आती घनी मूछें। केशव उस आदमी के व्यक्तित्व का मुआयना कर रहा था, कर ही रहा था। व्यक्तित्व यानी कि पर्सनैलिटी का मुआयना मुआयना मतलब जाँच कर रहा था, समझने की कोशिश कर रहा था। यानी कि वो जो व्यक्ति जो वहाँ खड़ा था, उसको देख करके ध्यान से केशव उसे समझने की कोशिश कर रहा था कि यह किस शख्सियत का इंसान है। कि तभी उस आदमी ने एक नक्काशी की तरफ़ इशारा करते हुए कहा, इस लड़ी में अभी काफ़ी काम बाकी है। इससे पहले कि केशव कोई जवाब देता, उसने किसी के तेज़ी से दौड़कर आने की आवाज़ सुनी। यह और कोई नहीं, महल का पहरेदार था। हुजूर माफ़ करे, मुझे आपके आने का पता ही नहीं चला, हाफते हुए उसने कहा। फिर वह मुड़कर भौचक से खड़े केशव को घूरते हुए बोला, बेवकूफ़, खड़ा हो। हुजूर आला के सामने बैठने की ज़रूरत कैसे की तूने? झुककर सलाम कर इन्हें। मतलब हुआ क्या कि वो जो व्यक्ति वहाँ खड़ा था उस बालक के सामने तो अचानक थोड़ी देर के बाद एक पहरेदार दौड़ता हुआ आया और उसने सबसे पहले उनको सलाम किया और उसके बाद कहा कि मुझे माफ़ कीजिए, मुझे पता ही नहीं चला कि आप कब आए। और फिर केशव को डांटते हुए कहा कि तुम्हारी इतनी हिम्मत कैसे हो गई कि तुम बैठे हो, खड़े होकर सलाम करो।
अब केशव का माथा ठनका। उसे कुछ कुछ समझ आ रहा था। बदहवासी में छेनी हाथ से छुटकर नीचे गिरी और वह जल्दी से उठकर खड़ा हो गया। बदहवासी मतलब घबराहट। अरे कहीं यह बादशाह अकबर तो नहीं? यह ख्याल आते ही उसने झुककर सलाम किया और खरगोश की सी कातर नज़रों से अकबर को देखने लगा। मतलब वो घबरा गया। उसके हाथ से छेनी छुटकर नीचे गिरी और वो खड़ा हो गया और उसके बाद उसने झुककर सलाम किया, ठीक है, और उनको ध्यान से देखने लगा। अकबर को पहरेदार की यह दखलंदाजी भली न लगी। उन्होंने खींचकर पहरेदार को वहाँ से जाने का इशारा करते हुए कहा, ठीक है सिपाही, कुछ देर के लिए हमें अकेला छोड़ दो। पहरेदार तो चला गया, मगर केशव असमंजस में था कि उसे क्या करना चाहिए। वापिस अपना नक्काशी का काम शुरू करे या बादशाह के हुक्म के इंतज़ार में खड़ा रहे। दिल तो उसका अभी भी धक धक कर रहा था। हाँ, पर अब वह डरा हुआ नहीं था, क्योंकि अकबर प्यार से उसे देखते हुए मुस्कुरा रहे थे। तो यहाँ तक हम समझ गए कि बालक ने उनको सलाम तो किया, लेकिन बालक सोच रहा था कि मैं क्या करूँ, मैं अपना काम करूँ या जब तक वो हुक्म न दे तब तक मैं ऐसे ही खड़ा रहूँ। अब आगे देखते हैं। तुम्हारा नाम क्या है? अकबर ने नरम आवाज़ में पूछा। केशव, उसने नपा तुला जवाब दिया। केशव, क्या तुम मुझे नक्काशी करना सिखाओगे? उलझन में पड़े केशव ने तुरंत सिर हिला दिया। तब तो तुम्हें मेरे लिए हथौड़े और छेनी का भी इंतज़ाम करना होगा। केशव फुर्ती से अपने पिता के पास भागा गया और उनका छेनी हथौड़ा उठाकर उठाकर उल्टे पाँव लौट आया। दोस्ताना अंदाज में अकबर केशव के पास ज़मीन पर बैठ गए और पास में पड़े पत्थर को खींचते हुए बोले, ठीक है, अब बताओ कि मुझे क्या करना है। केशव ने संदेह भरी नज़रों से अकबर की ओर देखा। हुजूर, क्या आप यह सब करेंगे? क्यों नहीं, मुझे तो विश्वास है कि मैं सीख ही लूँगा। नहीं नहीं, मेरा मतलब ये नहीं था। केशव सकपका गया। दरअसल मैं कहना चाहता था कि आप इतने बड़े बादशाह हैं, ये ठीक नहीं लगता, उसने कुछ अनमने भाव से कहा। तो यहाँ तक में यह है कि बादशाह अकबर जो थे वहाँ आकर के बैठ गए और केशव को कहा कि केशव, मैं सीखना चाहता हूँ, क्या मुझे सिखाओगे? तो केशव सकपका गया कि इतने बड़े बादशाह मेरे पास आए हैं सीखने, वो कैसे सीख सकते हैं? ठीक है। अकबर हंसकर बोले, अच्छा, लेकिन पिछले हफ़्ते तो मैंने मिट्टी से भरी डलिया ढोने में किसी की मदद की थी, क्या यह काम उससे भी ज़्यादा मुश्किल है?
यानी कि पिछले हफ़्ते अकबर बता रहे हैं कि उन्होंने किसी की मदद की थी मिट्टी ढोने में। केशव अभी भी असमंजस की स्थिति में था। वह अकबर के पास बैठ गया और उन्हें छेनी पकड़ने का सही तरीका सिखाने लगा। फिर जैसे ही केशव के पिता ने उसे सिखाया था, उसने कोयले के टुकड़े से पत्थर पर लकीरें खींचकर एक आसान सा नमूना बनाया और गंभीरता से कहा, देखिए, सिर्फ़ इन्हीं लकीरों को बहुत ध्यान से तराशना है। अकबर ने पत्थर पर छेनी रखी और ज़ोर से हथौड़े से वार किया जिससे कटाव ज़्यादा गहरा हो गया। मतलब अकबर को उसने सिखाने की शुरुआत की, लेकिन कटाव जो है ज़्यादा गहरा हो गया क्योंकि अकबर ने पत्थर पे ज़ोर से प्रहार कर दिया। अरे अरे, नहीं नहीं, केशव ने तुरंत गलती पकड़ी। हथौड़े को आहिस्ता से मारना है ऐसे, उसने करके दिखाया। और हाँ, अपनी आँखें थोड़ी मीच कर रखे, वरना किरचे उड़कर आँखों में चली जाएँगी। अकबर मुस्कुराए, जी हुजूर। तो बच्चा उन्हें बता रहा है कि कैसे करना है और हथौड़े से प्रहार करते वक्त आँखों को बंद करना है, नहीं तो उसके जो टुकड़े हैं वो आँखों में पड़ जाएँगे, गिर जाएँगे, आँखों में आ जाएँगे। इसके बाद आगे देखते हैं क्या हुआ। जवाब में केशव भी मुस्कुरा उठा। वह लगभग भूल ही गया था कि उसकी बगल में बैठा वह व्यक्ति हिंदुस्तान का बादशाह है। एक अनाड़ी से व्यस्क पर अपने काम की धाक जमाने में उसे मज़ा आ रहा था। वो बड़े ध्यान से देख रहा था कि अकबर किस तरह लकीरों को उकेर रहे हैं। बादशाह से जरा सी भी चूक हो जाती, हो जाने पर फ़ौरन उसकी त्योरियाँ चढ़ जाती। मतलब बादशाह जब कर रहे थे काम तो जरा सा भी उनसे गलती हो जाता है, वो आँखें उठा करके उनको देखता था, त्योरियाँ चढ़ जाती मतलब आँख कड़ा करके देखना, ठीक है। काम करते करते अकबर पूछ बैठते, केशव सही नहीं है क्या? और केशव सिर हिलाकर अपनी असहमति जता देता, मतलब बता देता कि हाँ आपने सही नहीं किया है। असहमति मतलब सही नहीं किया है, थोड़ा सही से करिए। अकबर इत्मीनान से बैठ गए। इत्मीनान मतलब रिलैक्स होकर बैठ गए और केशव को काम करता हुआ देखने लगे। अपने काम में खोए हुए उन दोनों को इस बात का एहसास नहीं हुआ कि आसपास मौजूद दूसरे संगतराश उन्हें बड़े कौतूहल से देख रहे हैं। कौतूहल का मतलब होता है क्यूरियस, क्यूरियोसिटी से देख रहे हैं, मतलब एकदम देख रहे हैं कि अरे भाई क्या है, कुछ जानने की कोशिश कर रहे हैं। अकबर ने गौर किया कि केशव पत्थर पर बने नमूने को ही नहीं तराश रहा था, बल्कि अपनी तरफ़ से भी उनमें कुछ जोड़ रहा था, जिससे वे डिज़ाइन ज़्यादा खूबसूरत लग रहे थे।
लड़के के काम करने के अंदाज को देखकर अकबर ने धीमे से कहा, केशव देखना, एक दिन तुम बड़े फनकार बनोगे। हो सकता है कि एक दिन तुम मेरे कारखाने में काम करो। तो बच्चे के काबिलियत को देखते हुए, उसकी कारीगरी को देखते हुए बादशाह अकबर ने कहा कि बेटा, एक दिन तुम बहुत बड़ा कारीगर बनोगे और मैं अपने कारखाने में तुम्हें काम दूँगा। बस एक बार ये महल तैयार हो जाए और लोग आगरा से आकर यहाँ रहने लगे, तब मैं कारखाने बनवाऊँगा। इन कारखानों में मेरी सल्तनत के सबसे बढ़िया फनकार और शिल्पकार काम करेंगे। चित्र बनाने वाले कलाकार, गलीचों के बुनकर, संग तराश, पत्थर और लकड़ी पर नक्काशी करने वाले शिल्पकार सभी वहाँ काम करेंगे। तो यहाँ बादशाह ने बताया कि जितने तरह के हुनर वाले लोग हैं, जिनके अंदर कारीगरी है, जिनके अंदर हुनर है, जो माहिर है अपने काम में, हम सबको इकट्ठा करके अपने कारखाने में काम देंगे उनको। केशव का चेहरा चमक उठा। वह मुस्कुराते हुए बोला, मैं वहाँ ज़रूर काम करना चाहूँगा। अकबर उठ खड़े हुए, जाते हुए बड़े प्यार से केशव का कंधा थपथपाया और कहा अच्छा बेटा, अपना काम जारी रखो। हुजूर, क्या आप दोबारा आएँगे? केशव ने बड़ी उत्सुकता से पूछा। मैं ज़रूर आऊँगा केशव। फिर तो पूरे दिन संग तराशों के बीच केशव की धूम मची रही। वह बार बार बादशाह से हुई अपनी मुलाकात सबको सुनाता रहा। तो इस तरीके से बादशाह के जाने के बाद जितने भी आसपास में संग तराश थे, सबके बीच में केशव का एक महत्वपूर्ण स्थान बन गया। सभी लोगों ने उसे घूम करके घेर लिया और पूछने लगे कि हाँ भाई, बताओ क्या बात हुई, आपको बादशाह अकबर इतना प्यार क्यों कर रहे थे, इत्यादि इत्यादि बातें होती रही। और वो दिन भर सभी को बताता रहा घूम घूम करके कि मेरे साथ ये बात हुआ, उन्होंने मुझे ये कहा, इस तरीके से। रात हो चली थी। केशव बहुत थका हुआ था, पर आँखों में नींद कहाँ? वह धीरे से अपने पिता के बिस्तर में घुस गया। पिता ने मुस्कुराकर कहा, तुम तो अभी से इतने प्रसिद्ध हो गए हो। बादशाह सलामत ने कहा है कि एक दिन मैं बहुत बड़ा कलाकार बनूँगा। अपने सिर को पिता की बाहों के सहारे टिकाकर केशव धीरे से बोला, हमारे बादशाह बहुत ही नेक इंसान है। बिल्कुल सही, पिता ने कहा। कुछ सोचकर केशव ने पूछा, बाबा, एक बात बताओ, बादशाह के पास आगरा में एक से बढ़कर एक खूबसूरत महल है, फिर वह सिकरी में यह शहर क्यों बनवा रहे हैं? तो यहाँ तक हमने यह सुना कि बाद में केशव बहुत थक गया, लेकिन उसकी आँखों में नींद नहीं थी। वो आ करके अपने पिताजी के बिस्तर में घुस गया और उनसे पूछने लगा, यहाँ वहाँ की बातें करने लगा और बादशाह सलामत की तारीफ़ें करने लगा। फिर बाद में उसने पूछा कि पिताजी मुझे एक बात बताइए कि आखिर क्या कारण है कि बादशाह अकबर जो है फतेहपुर सिकरी में शहर बना रहे हैं, जबकि आगरा में तो उनके पास एक से बढ़कर खूबसूरत महल है। तब पिताजी ने पूरी कहानी बताना शुरू की। पिता ने कुछ याद करते हुए बताना शुरू किया, हाँ बेटा, बादशाह का आगरा बहुत सुंदर शहर है, पर सिकरी, सिकरी मतलब फतेहपुर सिकरी एक स्थान का नाम है, पर सिकरी में नया शहर बनवाने का भी एक खास कारण है। मैंने सुना है कि जब बादशाह अकबर की कोई संतान नहीं थी, इस वजह से वे हर वक्त परेशान रहते थे। वे बहुत से साधु संतों और फकीरों के पास गए। भटकते भटकते बादशाह ख्वाजा सलीम चिश्ती के पास सिकरी आए। उन्होंने ही बादशाह को बताया कि उनके एक नहीं तीन तीन संतानें होंगी, शहजादा सलीम, मुराद और दनियाल। केशव ने चहकते हुए कहा, बिल्कुल सही। तब बादशाह ने ख्वाजा सलीम चिश्ती के सम्मान में सिकरी में नगर बसाने का फैसला किया था। तो यहाँ तक बच्चों ये कहा जा रहा है कि पिताजी ने उस बच्चे को यानी कि केशव को कहानी बताना शुरू किया कि जिस समय अकबर की कोई संतान नहीं थी, वो बहुत चिंतित रहते थे और कभी इस दरवाजे पे, कभी फ़कीरों के, संतों के उस दरवाजे पे जाते रहते थे और सभी से मिन्नतें करते, सभी से दुआएं मांगते कि मुझे दुआएं दे दो ताकि प्रभु मुझे एक औलाद दे दे। तो इसी तरीके से भटकते भटकते बादशाह ख्वाजा सलीम चिश्ती के पास आ गए फतेहपुर सिकरी में, और उन्हीं के आशीर्वाद से, उन्हीं के रहमत से, आशीर्वाद से उन्हें एक नहीं बल्कि तीन तीन संतानें हुई, जिसका नाम शहजादा सलीम, मुराद और दनियाल था। ठीक है, तो उन्हीं के सम्मान में यानी कि ख्वाजा सलीम चिश्ती के सम्मान में बादशाह अकबर ने फैसला किया कि मैं फतेहपुर सिकरी को बहुत खूबसूरत बनाऊंगा और इसको एक खूबसूरत नगर बना दूंगा, और इसीलिए उन्होंने वहां पे नगर बसाने का फैसला किया। केशव ने कहा, अच्छा अब समझा, इसलिए बादशाह अकबर ने अपने बेटे का नाम सलीम रखा है। हाँ, और इसी कारण हम यहाँ एक नए शहर के लिए पत्थरों को तराश रहे हैं। हम्म, केशव उन्नीदी आवाज में बोला, मतलब लगभग उसको नींद आ चुकी थी। पिताजी ने देखा कि उनका लाडला बेटा सो गया है, तो इस तरीके से केशव ने अपने पिताजी को कहा कि अच्छा तो अब ये बात है, इसलिए बादशाह अकबर ने अपने बेटे का नाम भी सलीम रखा है।
ख्वाजा सलीम चिश्ती के नाम पे। और इसी कारण वो शहर नया बसा रहे हैं और यही कारण है कि पत्थरों को तराशने के लिए हम लोग भी यहाँ आए हैं। हम्म तो इस तरीके से केशव जो था, बात करते करते धीरे धीरे करके सो गया। तो पिताजी ने भी देखा कि अरे मेरा लाडला बेटा तो सो गया है। तो ये थी पूरी कहानी जो कि हमने सुना, हमने समझा। तो आज के लिए बच्चों बस इतना ही।